जय माता की सभी को। आप सभी जानते हैं कि दिवाली आ रही है तो दिवाली पर माता लक्ष्मी से इस बार क्या मांगे? देखिए, हर वर्ष आप लोग प्रार्थना करते हो, पूजा करते हो दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी और माँ गणेश की, अपने इष्ट देवों की और जो भगत लोग हैं जिनकी चौकी दरबार लगाते हैं, उनकी, अपने कुल की देवियों की, अपने पितरों की, सभी का पूजा पाठ किया जाता है दीपावली पर। तो विशेष पूजन माँ लक्ष्मी और गणपति भगवान का होता है। तो क्या होता है, ये दोनों ही शुभ और लाभ, धन और वैभव देने वाले होते हैं। तो इस बार आप लोग माँ लक्ष्मी से क्या मांगोगे दीपावली पूजन पर? देखिए, महालक्ष्मी से हर बार धन, दौलत, बच्चा, गाड़ी, बंगला, ये हर वर्ष हम यही मनोकामना करते हैं, माता रानी हमें धन दौलत से परिपूर्ण करो, हमारे घर में अच्छी गाड़ी हो, अच्छा बंगला हो, अच्छे बच्चे हों, संतान की प्राप्ति हमें हो। पर इस बार दीपावली पर माता से प्रार्थना करो कि हमारे अंदर के विचारों की और आध्यात्मिक गरीबी को भी दूर करो। जो अंदर के विचार हैं उन्हें शुद्ध करो, परमात्मा की शरण में अपने इष्ट देव के चरणों में लगाएँ और आध्यात्मिक गरीबी को दूर करें और हमें भक्ति का सोना, श्रद्धा का धन और विश्वास की चांदी प्रदान करें ताकि हमारी आध्यात्मिक कंगाली दूर हो सके। और अगर हमारी आध्यात्मिक कंगाली दूर हो जाती है ना, तो हम अपने परमात्मा, अपने इष्ट के चरणों में श्रद्धा पूर्वक ध्यान लगा सकते हैं। और जब तक श्रद्धा भाव नहीं जागता तब तक कोई भी देवी देवता हमारे ऊपर कृपा नहीं करता, क्योंकि उन तक हमारी आवाज ही नहीं पहुंचती। उन तक अपनी आवाज, अपनी प्रार्थना पहुंचाने का सही तरीका यह है कि अपने अंदर श्रद्धा और विश्वास जगाइए। और दूसरी बात यह है कि कुछ लोग बोल देते हैं कि जी हम पूर्ण विश्वास से कार्य करते हैं। क्या होता है कि जिनके घरों में जिन्होंने छोटी मोटी बेटे या फिर दस रुपये ग्यारह रुपये उठा के रखे हुए हैं, तो दीपावली से पहले उसको आप लगा दीजिए, उन पैसों का प्रसाद लेकर के बांट दीजिए। अगर आप नहीं भी पूरा कर सकते हो जो आपने मन्नत मांगी है और कोई ओट लिया, कोई बोल कबूल है, आपकी बोली कबूली नहीं पूरी कर सकते हो, तो आप उन पैसों का प्रसाद बांटिए अपने उस इष्ट के नाम का, और नए पैसे आप दीपावली पर उठा करके रखिए कि हे माता रानी, जब भी हमारा सामर्थ्य होगा तब हम आपका ये जो भोग प्रसाद हमने ओट रखा है वो हम देंगे। तो ऐसा नहीं है कि वो कृपा नहीं करती, आपका सामर्थ्य के अनुसार अगर आप ऐसा करते हो तो वो जरूर कृपा करती हैं। तो ये तो सभी जानते हैं कि दीपावली पर झाड़ी, ये झाड़ू पोछा साफ सफाई सभी करते हैं, तो आप भी करिए। मकड़ी के जाले घर में ना लगने दें, टूटे फूटे बर्तन अपने घर से बाहर निकालें। धनतेरस के दिन झाड़ू जरूर खरीदिए, क्योंकि गरीब तबका है, नहीं सोना चांदी खरीद सकते, नहीं नए बर्तन खरीद सकते। क्योंकि मैं जानती हूँ मेरे आसपास की जो संगत आती है बहुत ही गरीबी से जूझती हुई, और ऐसा होता है कई बार तो संगत ऐसी आ जाती है कि हमारे पास माता का एक छोटा सा दो सौ ढाई सौ रुपये का भोग होता है, वो भी नहीं देने का सामर्थ्य होता। तो भाई गरीब तबका है तो एक झाड़ू तो आप कम से कम तीस चालीस रुपए का खरीद ही सकते हैं धनतेरस पर। तो झाड़ू ज़रूर खरीदिएगा, पुराने झाड़ू को घर से बाहर निकालिए और दीप दान करिए, दीपक ज़रूर जलाइए। वो मैं लाइव पे बता ही चुकी हूँ आपको कहाँ कहाँ पे कौन कौन से दीपक जलाने हैं। तो माता लक्ष्मी से इस बार श्रद्धा, विश्वास और अपनी जो आपकी भक्ति है, आध्यात्मिक विचार हैं, उनको शुद्ध करने की प्रार्थना ज़रूर करें। और जिनको लक्ष्मी पूजन नहीं पता है कैसे करना है, देखिए यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे, पर उनमें बहुत ज़्यादा सामग्री बताई जाती है। मुझे नहीं लगता कि आप इतनी अफोर्ड कर सकते हो, इतना सामर्थ्य आपका है कि इतनी सामग्री आप ले करके आ सकते हो। तो सिंपल साधारण सी सामग्री का वीडियो मैं आपका ज़रूर बना के डालूँगी। आप कमेंट करके ज़रूर बताना, दीपावली से पहले आपको वीडियो मिल जाएगा। तो सभी माता रानी के चरणों में अपना ध्यान रखते रहिए और दीपावली पूजन श्रद्धा भाव से करिए, जितना साधारण तरीके से आप कर सकते हो उसमें भावना ज़रूरी होती है। मैं हर बार बोलती हूँ कि सामान सामग्री इतना मायने नहीं रखती जितना आपके सच्चे भाव मायने रखते हैं। श्रद्धा से माता को पूजिए। देखिए हर साल आप मांगते हो कुछ ना कुछ, तो इस बार ये कहिए कि हम अगर आध्यात्मिक चैनल से जुड़े हैं, आध्यात्मिकता से जुड़े हैं और माता रानी अपनी भक्ति को बढ़ाना चाहते हैं, तो अपने आध्यात्मिक विचारों को शुद्ध करके लक्ष्मी गणेश का पूजन ज़रूर करें। और साधारण से साधारणतम तरीके से कैसे करना है वो आपको वीडियो ज़रूर मिलेगी। तो सभी को जय माता की। खुश रहिए, मस्त रहिए और इस दिवाली सबके घर में खुशियां और आनंद की वर्षा माता रानी करे, ऐसी मनोकामना के साथ सभी को जय माता की।